दोस्तों, अमेरिका की नौटंकी और आखिरकार एक महीने के इंतजार के बाद जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से वह खबर निकलकर सामने आ चुकी है जिसका भारत को काफी समय से इंतजार था। अगर ये महत्वपूर्ण इक्विपमेंट भारत को सही समय पर डिलीवर नहीं किए जाते तो इससे भारतीय वायुसेना को काफी नुकसान हो सकता था। लेकिन अब ऐसा नजर आता है कि भले ही थोड़ी देरी होगी, लेकिन हम अपना प्रोग्राम टाइमलाइन पर पूरा कर सकते हैं। तो चलिए इस पूरी अपडेट को डिटेल से समझते हैं। दरअसल दोस्तों, सामने निकल कर आ रही लेटेस्ट अपडेट के अनुसार जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से आधिकारिक तौर पर इस बात की कंफर्मेशन मिल चुकी है कि इस साल में अगले कुछ महीनों के अंदर हमें F four zero four engine की डिलीवरी शुरू कर दी जाएगी। ये वही इंजन है जो भारत के तेजस मार्क वन ए लड़ाकू विमान में इस्तेमाल किया जाना है और इसके लिए एयरफोर्स ने तिरासी एयरक्राफ्ट के ऑर्डर दिए थे। आने वाले समय में भारतीय वायुसेना तेजस के सबसे एडवांस वर्जन के लिए सौ अतिरिक्त लड़ाकू विमान के ऑर्डर पर भी विचार कर रही है, जिसके तहत F four zero four engine हमारे तेजस प्रोग्राम के लिए सबसे अहम कंपोनेंट बन जाते हैं। शुरुआती चरण में जो डील साइन की गई थी उसके तहत इस मल्टी मिलियन डॉलर की डील के बाद भारत को F four zero four engine की डिलीवरी अगस्त दो हज़ार तेईस से शुरू होनी थी, लेकिन इस डिलीवरी में काफी डिले देखने को मिली। आगे जाकर जब भारत ने जनरल इलेक्ट्रिक से जवाब मांगा तो अब जाकर इस बात को क्लियर किया गया है कि डिलीवरी में जो देरी हुई उसके पीछे अट्ठारह महीने के बाद फिर से शुरू हुआ प्रोडक्शन है। दरअसल कोविड नाइनटीन की वजह से प्रोडक्शन लाइन और सप्लाई चेन पूरी तरह से बाधित हो चुकी थी। ऐसे में जब इन एडवांस फाइटर जेट का प्रोडक्शन एक बार फिर से शुरू किया गया तो सप्लाई चेन को सामान्य करने में थोड़ा समय लगा और यही वजह थी कि अगस्त दो हज़ार तेईस के अलावा हमें अपने F four zero four engine की डिलीवरी दो हज़ार चौबीस में की जाएगी। लेकिन ये बात काफी अच्छी है कि अब हमारे तेजस प्रोग्राम के लिए सबसे अहम कंपोनेंट भारत को बहुत जल्द ही मिलने वाला है। भारत के पास तेजस फाइटर विमान की दो सक्रिय स्क्वाड्रन पहले से ही मौजूद है, जो पाकिस्तान से सटे पूर्वी फ्रंटलाइन बॉर्डर पर पेट्रोलिंग के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इतना ही नहीं बल्कि जब चीन के साथ विवाद बढ़ा तो हम इन तेजस विमान को लद्दाख में मौजूद मिलिट्री बेस से उड़ान भरते देख सकते थे, जहां से ये तेजस विमान पेट्रोलिंग और सर्विलेंस जैसी भूमिका के लिए इस्तेमाल किए जा रहे थे और इतने हाई एल्टीट्यूड वाले पहाड़ी इलाकों में इनकी परफॉर्मेंस काफी ज्यादा शानदार थी, जिसकी वजह से भारतीय वायुसेना ऐसे सैकड़ों एडिशनल विमान अपनी सेवा में शामिल करना चाहती है। ऐसे में F four zero four engine की डिलीवरी भारत के लिए सबसे अहम थी, जिसे लेकर चीजें अब सॉर्ट आउट हो चुकी है। वहीं पर इंजन को लेकर भारत पिछले कुछ महीनों से काफी काम कर रहा है। तेजस में लगने वाला F four zero four engine Bharat के लिए लास्ट इंपोर्ट होगा, क्योंकि इसके बाद जब हम एक नए एक सौ दस किलो न्यूटन क्लास के इंजन को बना लेंगे तब हम अपने पास मौजूद अधिकतर फाइटर विमान के लिए इंजन खुद ही मैन्युफैक्चर कर पाएंगे, क्योंकि तब हमारे पास टेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर दोनों होगा। ऐसे में भारत चाहता है कि नए इंजन को बनाने की प्रक्रिया जल्द से जल्द शुरू हो, जिसके लिए ब्रिटेन और फ्रांस सबसे अच्छे ऑफर दे रहे हैं। तो अमेरिका अभी भी I P R को लेकर क्लियर बात नहीं कर रहा।
बहरहाल बढ़ते हैं हमारी दूसरी खबर की तरफ। ये खबर फ्रांस की तरफ से निकलकर सामने आ रही है, जो भारत के साथ अपना सिविल न्यूक्लियर पार्टनरशिप और भी ज्यादा मजबूत करने पर ध्यान दे रहा है। लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक भारत और फ्रांस के बीच में दो न्यू न्यूक्लियर पावर प्लांट को बनाने का एग्रीमेंट टेबल पर मौजूद है और दोनों देश इसे लेकर जल्द ही डिस्कशन डिटेल स्टेज में लेकर जा सकते हैं। बता दें, फ्रांस भारत के साथ न्यूक्लियर एनर्जी के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण पार्टनर है, जो इतिहास में भी भारत का कई बार समर्थन कर चुका है। मॉडर्न टाइम में फ्रांस भारत के महाराष्ट्र में सोलह सौ पचास मेगावाट की क्षमता वाले एक न्यूक्लियर प्लांट में छह यूनिट न्यूक्लियर रिएक्टर का कंस्ट्रक्शन कर रहा है। इसके बाद अगर भारत और फ्रांस इन दोनों न्यू न्यूक्लियर पावर प्लांट को बनाने के लिए आगे बढ़ते हैं तो इससे दोनों देशों की पार्टनरशिप कई गुना ज्यादा मजबूत हो जाएगी। डिफेंस के क्षेत्र में भी राफेल जैसे एडवांस फाइटर विमान को लेकर दोनों देश काफी तेजी से काम कर रहे हैं। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि फ्रांस सच में भारत का सबसे महत्वपूर्ण और भरोसेमंद वेस्टर्न अलाई बन चुका है। बता दें कि इस वक्त पूरे भारत के अंदर अलग अलग राज्यों में बाईस न्यूक्लियर रिएक्टर मौजूद है, जिनकी मदद से हम फिलहाल छह हज़ार आठ सौ सत्तर मेगावाट ऊर्जा हर साल पैदा कर सकते हैं। लेकिन भारत चाहता है कि हम कोल पर निर्भरता को कम करें और इसके लिए भारत साल दो हज़ार इकतीस तक अपनी न्यूक्लियर एनर्जी जनरेशन कैपेसिटी को बाईस हज़ार मेगावाट से ज्यादा करने पर काम कर रहा है, जिसमें फ्रांस और रूस सबसे अहम भूमिका निभा रहे हैं, जबकि अमेरिका के साथ न्यूक्लियर एनर्जी के क्षेत्र में कोई खास काम नहीं हो रहा। यह बात भी सच है कि अगर भारत को न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप यानी एन एस जी में एंट्री मिल जाती है तो हम न सिर्फ न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में काफी क्रांतिकारी विकास कर सकते थे, बल्कि इससे देश में न्यूक्लियर एनर्जी को प्रोड्यूस करने की कीमत भी काफी कम हो जाती और हम ज्यादा बड़ी संख्या में यूरेनियम का इस्तेमाल कर सकते थे, जो भारत के न्यूक्लियर प्रोग्राम को मजबूत करता। लेकिन इसके लिए हमें चीन का समर्थन चाहिए, जो फिलहाल तो मिलता नजर नहीं आ रहा। इसीलिए भारत को फ्रांस और रूस जैसे देशों के साथ मजबूत सिविल न्यूक्लियर पार्टनरशिप बनानी जरूरी है, जिस पर हम काम कर रहे हैं और हमें सफलता भी मिल रही है। यही कारण है कि फ्रांस के साथ ये न्यूक्लियर डील भारत के लिए काफी ज्यादा अहम बन जाती है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। इन दोनों ही खबर के ऊपर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही हमारी आने वाली डेली ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।